Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. Friends, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Current Affairs का काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक। टॉपिक का नाम है Dadasaheb Phalke international award 2024। देखिए फ्रेंड्स, इंडिया का one of the prestigious award है DadaSaheb Phalke Award. तो आज की इस वीडियो में हम हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस टॉपिक से डिस्कस करेंगे जो आपके exam में पूछे जा सकते हैं। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहने वाला है। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको यहाँ पे दो नाम देखने को मिलेगा। एक होता है Dadasaheb Phalke international film award और एक है DadaSaheb Phalke Award. तो इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है ये भी हम जानेंगे इस वीडियो के अंदर। तो पूरे वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है, ठीक है। तो देखिए, पहले डिस्कस करते हैं Dadasaheb Phalke international film award के बारे में जो रिसेंटली अनाउंस हुआ है, ठीक है। तो friends, Dada Saheb Phalke international award जो है ये one of the prestigious award है हमारे कंट्री का, जो अनाउंस किया गया है। और फ्रेंड्स, इस साल 2024 में इसको 20 फरवरी को ऑर्गेनाइज किया गया था। कहाँ पे? मुंबई, महाराष्ट्र में, ठीक है। नेक्स्ट बात करें friends, Dada Saheb Phalke international film award कब स्टैब्लिश किया गया, तो इसको 2012 में स्टैब्लिश किया गया था। और फ्रेंड्स, ये अवार्ड जो है ये दिया जाता है in the honour of Dhundiraj Govind Phalke ji, जिन्हें हम DadaSaheb Phalke के नाम से भी जानते हैं। फ्रेंड्स, इसके साथ एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट ध्यान रखिएगा कि DadaSaheb Phalke जी को जो है फादर ऑफ इंडियन सिनेमा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो ये है फ्रेंड्स कुछ important points related to Dada Saheb Phalke international film award. अब बात करते हैं कुछ इस साल के अवार्ड्स के बारे में। देखिए, 2024 के अवार्ड्स में बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है शाहरुख खान को इनकी फिल्म जवान के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस दिया गया है रानी मुखर्जी को मिसेस चैटर्जी वर्सेस नॉर्वे के लिए। बेस्ट एक्टर क्रिटिक्स की बात की जाए तो ये विकी कौशल को दिया गया है सैम बहादुर के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस क्रिटिक्स दिया गया है करीना कपूर को जाने जान के लिए। और फ्रेंड्स, मोस्ट वर्सेटाइल एक्ट्रेस अगर आपसे पूछा जाए तो ये दिया गया है नयनतारा को इनकी फिल्म जवान के लिए, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स हैं जो आपको याद रखने हैं और साथ में और भी बहुत सारे अवार्ड हैं, अब अभी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। देखिए friends, best actor in a negative role अगर आपसे पूछा जाए तो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बॉबी देओल। इनकी फिल्म एनिमल के लिए इन्हें अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट है best actor in supporting role, तो ये दिया गया है अनिल कपूर को इनकी फिल्म एनिमल के लिए। Best actress in supporting role दिया गया है फ्रेंड्स डिम्पल कपाड़िया को पठान मूवी के लिए। और बात की जाए बेस्ट डायरेक्टर की तो ये दिया गया है संदीप रेड्डी वांगा को एनिमल फिल्म के लिए। और बेस्ट डायरेक्टर क्रिटिक्स दिया गया है एटली कुमार को जवान फिल्म के लिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स, पहले हम यहाँ पे सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम एमसीक्यूज की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है ना। तो देखिए, अगला यहाँ पे डिस्कस करते हैं फिल्म्स में कौन-कौन से अवार्ड दिए गए हैं। बेस्ट फिल्म की बात की जाए तो ये दिया गया है फ्रेंड्स जवान फिल्म को। और बेस्ट फिल्म क्रिटिक्स की बात की जाए तो ये दिया गया है ट्वेल्थ फेल को। बेस्ट इंटरनेशनल फीचर फिल्म किसको दिया गया है? ये दिया गया है ओपनहाइमर को।
और बेस्ट शॉर्ट फिल्म दिया गया है गुड मॉर्निंग को। और बात करें friends film of the year award किसको दिया गया है, तो ये दिया गया है सलार पार्ट वन सीज फायर को। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और भी कुछ अवार्ड्स हैं उनको डिस्कस करेंगे। यहाँ पे best actor in a comic role की बात की जाए, ये किसको दिया गया? Best actor in a comic role दिया गया है फ्रेंड्स आयुष्मान खुराना को ड्रीम गर्ल टू के लिए। Best actress in a comic role दिया गया है सानिया मल्होत्रा को कथल के लिए। और नेक्स्ट है यहाँ पे देखिएगा फ्रेंड्स, बात करें मोस्ट प्रॉमिसिंग एक्टर, ये किसको दिया गया है? तो मोस्ट प्रॉमिसिंग एक्टर दिया गया है विक्रांत मैसी को ट्वेल्थ फेल के लिए। और मोस्ट प्रॉमिसिंग एक्ट्रेस ये दिया गया है अदा शर्मा को द केरला स्टोरी के लिए। आगे बात करें फ्रेंड्स तो वेब सीरीज़ में कौन कौन से अवार्ड दिए गए हैं उनके बारे में बात करें तो बेस्ट वेब सीरीज़ का अवार्ड दिया गया है फर्जी को। Best actor in web series दिया गया है शाहिद कपूर को इनकी वेब सीरीज़ फर्जी के लिए। Best actress in web series दिया गया है सुष्मिता सेन को आर्या सीजन थ्री के लिए। नेक्स्ट देखिए बेस्ट वेब सीरीज़ क्रिटिक्स ये दिया गया है द रेलवे मैन को। Best actor in web series critics की बात की जाए ये दिया गया है आदित्य रॉय कपूर को नाइट मैनेजर के लिए। और friends best actor in web series critics की बात की जाए तो ये दिया गया है करिश्मा तन्ना को स्कूप मूवी के लिए, सॉरी स्कूप वेब सीरीज़ के लिए, राइट। तो ये है फ्रेंड्स कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स। इसके साथ म्यूज़िक के फील्ड में कौन कौन से अवार्ड दिए गए इनके बारे में बात करें तो बेस्ट म्यूज़िक डायरेक्टर ये दिया गया है अनिरुद्ध रविचंद्र को जवान फिल्म के लिए। बेस्ट प्लेबैक सिंगर मेल दिया गया है वरुण जैन और सचिन जिगर को ज़रा हटके ज़रा बचके से तेरे वास्ते के लिए। और बेस्ट प्लेबैक सिंगर फीमेल दिया गया है शिल्पा राव को पठान के बेशरम रंग सॉन्ग को, राइट। फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं यहाँ पे आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन में कौन से अवार्ड दिए गए हैं। तो फ्रेंड्स आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन में outstanding contribution to the film industry ये दिया गया है मौसमी चटर्जी को। Outstanding contribution to music industry दिया गया है के जे येसुदास को, ठीक है। तो के जे येसुदास को दिया गया है outstanding contribution to music industry. Next बात करेंगे फ्रेंड्स टेलीविज़न सीरीज़ में कौन कौन से अवार्ड दिए गए। तो देखिए best actress in television series ये दिया गया है रूपाली गांगुली को इनकी टेलीविज़न सीरीज़ अनुपमा के लिए। Best actor in television series दिया गया है नील भट्ट को गुम है किसी प्यार के में के लिए। और television series of the year का अवार्ड दिया गया है फ्रेंड्स गुम है किसी के प्यार में इस इसको, ओके। तो फ्रेंड्स ये है सारे अवार्ड्स जो दिए गए हैं Dada Saheb Phalke international film festival award में, ठीक है। तो आपको हर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे जो भी मैंने बताया है आपको अच्छे से याद रख लेना है। अब हम बात करते हैं दादा साहेब फाल्के अवार्ड के बारे में। तो फ्रेंड्स देखिए दादा साहेब फाल्के अवार्ड जो है ना ये यहाँ पे हाईएस्ट ऑनर है जो दिया जाता है इंडियन सिनेमा इंडस्ट्री में। और फ्रेंड्स इसका भी नाम जो है धुंधीराज गोविंद फाल्के जी के नाम पे रखा गया है।
जिन्हें फादर ऑफ इंडियन सिनेमा कहा जाता है। फ्रेंड्स, इसकी शुरुआत हुई थी 1969 में, बट वही बात करें अभी जो हमने डिस्कस किया Dada Saheb Phalke international film festival award, ये कब स्टार्ट हुआ है? फ्रेंड्स, ये स्टार्ट हुआ था 2012 में। ओके, और ये 1969 में स्टार्ट हुआ था। इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रोवाइड करती है, ध्यान रखिएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसको प्रोवाइड करती है। यहाँ पे अमाउंट जो दिया जाता है, विनिंग प्राइस जो है ये 15 लाख है। पहले ये 10 लाख हुआ करता था, अभी इसको चेंज करके 15 लाख कर दिया गया है। और ये क्यों दिया जाता है? तो it is given for life time contribution to Indian cinema. तो इंडियन सिनेमा में लाइफ टाइम कंट्रीब्यूशन के लिए दादा साहेब फाल्के अवार्ड दिया जाता है। तो फ्रेंड्स, अब डिस्कस कर लेते हैं कि दादा साहेब फाल्के अवार्ड जो दिया जाता है for life time contribution to Indian cinema, ये किसको किसको दिया गया है। कुछ रीसेंट और कुछ जो इनिशियल वाले हैं उनको हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट विनर जो थे ना दादा साहेब फाल्के अवार्ड, ये किसको दिया गया था फ्रेंड्स? ये दिया गया था देविका रानी को। किस साल दिया गया था? 1969 में। ध्यान रखिएगा, अभी हमने डिस्कस किया ना कब ये स्टार्ट हुआ था, 1969 में। तो पहली जो विनर रही थी ये थी देविका रानी, जिन्हें 1969 में ये अवार्ड दिया गया था। चलिए इसके बाद बात कर लेते हैं फ्रेंड्स 1970 में किसको दिया गया। तो फ्रेंड्स 1970 में जो सेकेंड दादा साहेब फाल्के अवार्ड था ये दिया गया था बी एन सरकार को। ओके, और फ्रेंड्स इसके बाद 1971 में किसको दिया गया? थर्ड जो दादा साहेब फाल्के अवार्ड था ये दिया गया था पृथ्वी राज कपूर को। ओके, तो इन्हें जो है ये पोस्थुमसली दिया गया था। तो ये फर्स्ट थ्री हैं। अब डिस्कस करते हैं जो रिसेंट में दिए गए हैं, ठीक है। तो देखिए फिफ्टीथ दादा साहेब फाल्के अवार्ड जो है किसको दिया गया है? ये दिया गया है अमिताभ बच्चन को। नेक्स्ट बात करें fifty first Dada Saheb Phalke award किसको दिया गया है? ये दिया गया है फ्रेंड्स रजनीकांत जी को। Fifty second Dada Saheb Phalke award Asha Parekh ji को दिया गया और फिफ्टी थर्ड जो रिसेंट है ये दिया गया है वहीदा रहमान जी को, ठीक है। तो फ्रेंड्स वहीदा रहमान जी को ये 2023 में दिया गया है। तो फ्रेंड्स इन्हें 2023 में दिया गया है, बट ये दिया गया था फॉर द ईयर 2021, ये आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो आपसे इतना डिटेल में नहीं पूछा जाएगा, बट आपसे नेम्स पूछे जाएंगे एग्जाम में, तो आपको ये सारे नाम जो मैंने आपको बताए फर्स्ट थ्री और अभी जो रिसेंट के हैं फोर, ये आपको अच्छे से याद रख लेने हैं। चलिए अब बढ़ते हैं हमारे एमसीक्यूज की तरफ। पहला क्वेश्चन आपका रहेगा, in which year was Dada Saheb Phalke international film festival award established? तो friends Dada Saheb Phalke international film festival award ये कब स्टार्ट किया गया है? तो फ्रेंड्स ये स्टार्ट हुआ है 2012 में। आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे अगला क्वेश्चन इसके साथ देख लीजिए, यहाँ पे दादा साहेब फाल्के अवार्ड के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। ये 1969 में स्टार्ट हुआ था, जबकि इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल अवार्ड 2012 में स्टार्ट हुआ है। आपका अगला क्वेश्चन रहेगा, who has received the best actor award at the Dada Saheb Phalke international film award? तो फ्रेंड्स बेस्ट एक्टर दिया गया है यहाँ पे शाहरुख खान को।
तो अभी जो हमने पढ़ा था फ्रेंड्स, आपको मैंने पूरा लिस्ट दिया था, उसको करने के बाद ये जो क्वेश्चंस है ना आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर आपको जो वीडियो है, वीडियो की क्वालिटी, हमारे एफर्ट्स अगर अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। और आपको कैसा लग रहा है ये वीडियो, अपने ओपिनियंस हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ, राइट। चलिए अगला question, who has received the best actress award at Dadasaheb Phalke international film festival award. तो यहाँ पे बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया था फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा Rani Mukherjee, option number B. Okay, अगला question, who has received the best actor critics award. तो friends best actor critics award दिया गया है यहाँ पे विक्की कौशल को। आगे बढ़ते हैं, अगला question, who has received the best actress critics award. तो friends best actress critics award यहाँ पे दिया गया था Dada Saheb Phalke international film award में करीना कपूर को। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। Next, who has received the best director award. तो फ्रेंड्स यहाँ पे बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया है संदीप रेड्डी वांगा को। आगे बढ़ेंगे, देखिए who has received the best film award at Dada Saheb Phalke film festival. तो यहाँ पे बेस्ट फिल्म का अवार्ड यहाँ पे दिया गया था जवान मूवी को। आपका अगला क्वेश्चन रहेगा, who has received the best international feature film award at Dada Saheb Phalke international film festival award. तो friends best international feature film का अवार्ड यहाँ पे दिया गया है किसको? ये दिया गया है ओपनहाइमर को। आगे बढ़ेंगे, who has received the award for outstanding contribution to film industry. तो friends outstanding contribution to film industry दिया गया है मौसमी चैटर्जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा यहाँ पे, who has received the best web series award. तो बेस्ट वेब सीरीज का अवार्ड यहाँ पे दिया गया है फ्रेंड्स, राइट आंसर हो जाएगा फर्जी को। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। अब डिस्कस कर लेते हैं दादा साहेब फाल्के अवार्ड के एमसीक्यूज को। देखिए पहला क्वेश्चन है, which is the biggest film award of Indian cinema world. Right answer है Dada Saheb Phalke award. Next, who is called as the father of Indian cinema. Option number B इसका राइट आंसर है दादा साहेब फाल्के। आपका अगला question, who was the first Indian actress to receive Dada Saheb Phalke award. तो फ्रेंड्स पहली भारतीय अभिनेत्री जिन्हें दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया गया है ये है देविका रानी। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, who has been honoured with fifty third Dada Saheb Phalke award 2023। तो friends fifty third Dada Saheb Phalke award दिया गया है वहीदा रहमान को। आगे बढ़ेंगे और आपका अगला question, when was Dada Saheb Phalke award started. तो ये स्टार्ट किया गया था 1969 में, हमने कितने बार इसको डिस्कस कर लिया है। तो अगला क्वेश्चन आपका, और ये लास्ट क्वेश्चन भी है, Dada Saheb Phalke award is an excellent award in which field. तो एक्सीलेंस के लिए ये अवार्ड दिया जाता है किस क्षेत्र में, किस फील्ड में? तो ये सिनेमा के फील्ड में दिया जाता है, राइट। तो फ्रेंड्स आपके ये हो गए सारे important questions related to Dada Saheb Phalke award and Dada Saheb International Film Festival Award. मैंने आपके लिए यहाँ पे हर एक क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, आने के चांसेस हैं, उनको इंक्लूड किया था। अब आता है आपका टेस्ट क्वेश्चन जिसका आंसर आपको हमें कमेंट करके बताना है। पहला क्वेश्चन है, who has received the best actor award at Dada Saheb Phalke International Film Festival Award. इसका आंसर आप हमें कमेंट करके बताएं। नेक्स्ट रहेगा कि who has received the award for outstanding contribution to film industry in Dada Saheb Phalke International Film Festival Award. तो यहाँ पे ये ऑप्शंस गिवन है फ्रेंड्स, आपको हमें बताना है कमेंट करके। साथ में फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगी हमारे पेड पीडीएफ वेबसाइट के बारे में। तो देखिए फ्रेंड्स, ये है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पे आपको Ravi Sir की जीके और Current Affairs की पीडीएफ हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल जाएंगी। तो आप इस वेबसाइट से जाके उनको बाय कर सकते हैं। देखिए आपको यहाँ पे Polity इस तरीके से हर एक यानी कि Geography, History इस तरीके की पीडीएफ्स अवेलेबल की गई हैं। और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको Yearly Current Affairs जो है ना 2023 का ये भी अवेलेबल किया गया है, तो आप यहाँ से जाके उसको भी बाय कर सकते हैं। साथ में फ्रेंड्स अगर आपको क्विजेस सॉल्व करने हैं तो हमारी मोबाइल एप्लीकेशन है जिसका नाम है Ravi Study IQ GK। ये आपको ईजिली प्ले स्टोर में मिल जाएगी। आप यहाँ पे जाके डेली क्विजेस को सॉल्व कर सकते हैं और अपने एग्जाम के प्रिपरेशन को अच्छा बना सकते हैं। ठीक है, तो ऑलराइट फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का लास्ट स्लाइड। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। और ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you, have a nice day.